Hello everyone, welcome back my YouTube channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। राजस्थान की मिट्टी वीरों के शौर्य बलिदान के लिए मशहूर है। यहाँ के योद्धाओं की गाथा आज भी बड़े गर्व से सुनाई जाती है। केवल वीरों की गाथा ही नहीं, बल्कि उनकी वसुंधरा पर कई प्रेम कहानियाँ भी हैं, जो आज भी बहुत प्रचलित है। दोस्तों, आज हम बताएँगे कि राजस्थान की सबसे चर्चित प्रेम कहानी, जो इतिहास में dhola maru की prem कहानी के नाम से विख्यात है। आज भी इस प्रेम जोड़े का जिक्र यहाँ के लोकगीतों में होता है। नरवर के राजा नल के तीन साल के पुत्र साले कुमार का विवाह बचपन में जागुल देश यानी बीकानेर के पोगल नाम के ठिकाने के स्वामी पंवार राजा पिंगल की पुत्री से हुआ था। क्योंकि दोनों अभी बहुत छोटे थे, इसलिए दुल्हन को ससुराल नहीं ले जाया गया। बड़े होने पर राजकुमार की एक और शादी कर दी गई। अब तक राजकुमार अपनी बचपन में हुई शादी के बारे में भूल गया था। उधर जागुल देश की राजकुमारी अब सयानी हो चुकी थी और उसकी खूबसूरती के चर्चे दूर दूर तक होने लगे थे। माँ बाप ने उसे ले जाने के लिए नरवर के कई संदेश भेजे, लेकिन कोई भी संदेश राजकुमार तक नहीं गया। राजकुमार की दूसरी पत्नी ईर्ष्या के चलते राजा पिंगल द्वारा भेजे गए संदेश वाहकों को मरवा देती थी। उसे इस बात का डर था कि राजकुमार पहली पत्नी के बारे में कुछ भी याद आ गया तो उसे छोड़कर पहली के पास चले जाएगा। इसका सबसे बड़ा कारण पहली राजकुमारी की सुंदरता थी। उधर राजकुमार साले कुमार के ख्वाबों में खोई हुई थी। एक दिन उसके सपने में साले कुमार आया। इसके बाद में वियोग की अग्नि में जलने लगी। उसे ना खाने में रुचि रही, ना दूसरे काम में रुचि रही। उसकी हालत देखकर उसकी माँ ने राजा पिंगल से फिर से संदेश भेजने का संदेश आग्रह किया। इस बार राजा पिंगल ने एक चतुर ढोली को नरवर भेजा। जब ढोली नरवर के लिए रवाना हो रहा था, तब राजकुमारी ने अपने पास बुलाकर मारू आग में दोहे बनाकर दिए और समझाया कैसे उसके प्रियतम के सम्मुख जाकर उसके ये गाकर सुनाना है। यह सब इसलिए किया गया क्योंकि दूसरी राजकुमारी किसी भी संदेश वाहकों को मारकर राजा से पूछने से पहले ही संदेश वाहकों को मरवा देती थी। डोली ने राजकुमार को वचन दिया था कि या तो राजकुमार को लेकर आए या तो वही मर जाएगा। चतुर ढोली याचक बनकर किसी तरह नरवर में राजकुमार के महल तक पहुँच जा। रात में उसने ऊँची आवाज में गाना शुरू किया। बारिश की रिमझिम फुहारों में डोली ने मल्हार राग में गाना शुरू किया। मल्हार रात का मधुर संगीत राजकुमार के कानों में गूंजने लगा। वह झूमने लगा। तब डोली ने साफ शब्दों में राजकुमारी को संदेश गया। गीत में राजकुमारी का नाम सुनते ही साले को चौंक गया और उसे अपनी पहली पत्नी याद आ गई। ढोली ने गा गा कर बताया कि उसकी प्रियतम कितनी सुंदर है और उसकी याद में कितने वियोग में है। ढोली पूरी रात ऐसे ही गाता रहा। सुबह राजकुमार ने उसे बुलाकर पूछा तो उसने तो पुंगल चलाए राजकुमारी का पूरा संदेश सुनाया। आखिरकार साले कुमार ने अपनी पहली पत्नी को बुलाना हेतु पुंगल जाने का निश्चय किया। उसकी दूसरी पत्नी मालवानी ने उसे रोक दिया। उसने कई बहाने बनाए, पर मालवानी हर बार उसे किसी न किसी तरह रोक लेती थी। आखिर एक दिन राजकुमार एक तेज तेज चलने वाले ऊँट पर सवार होकर अपने प्रियतम का लेने पहुँची गया। वियोग में चल रही राजकुमारी अपने प्रियतम से मिलकर खुश से खुशी से इतने झूम उठी। आखिरकार उससे उसका प्रेम जो मिल गया था। दोनों ने पुंगल में कई दिन बिताए। दोनों एक दूसरे में खो गए। एक दिन नरवर जाने के लिए राजा पिंगल से विदाई ली। कहते हैं, रास्ते के रेगिस्तान में उम्र सोबरा के राजकुमार को पाने के लिए षड्यंत्र में फंस गए। उम्र सोबरा साले कुमार राजकुमारी को हासिल करना चाहता था। उसके रास्ते में जाल बिछाकर महफिल सजाकर बैठे थे। राजकुमार अपनी खूबसूरती पत्नी को लेकर जब उधर से गुजरा तो उसे उम्र के उस मान मार की ओर उसे रोक लिया। राजकुमार ने राजकुमारी को ऊँट पर बैठे रहने को कहा और खुद उम्र के साथ अमल की मलवार में बैठ गया। इधर डोली और राजकुमार व उमरी काफिन की मुनहार ले रहे थे। मारू के देश से आया डोली बहुत चतुर था। उसे उम्र समरा के षड्यंत्र का आभास हो गया था। डोली ने चुपके से इस षड्यंत्र के बारे में राजकुमार को बताया। राजकुमारी भी रेगिस्तान की बेटी थी। उसने ऊँट के एड़ी मारी। ऊँट भागने लगा तो उसे रोकने के लिए राजकुमार दौड़ पड़ा। पास आते ही मारवाड़ी ने कहा कि धोखा है, जल्दी ऊँट पर चढ़ो, ये तुम्हें मारना चाहते हैं। इसके बाद दोनों ने कहा, वहाँ से भागकर नरवर पहुंचकर ही दम लिया। यहाँ राजकुमारी का स्वागत सत्कार किया गया और वो वो वहाँ की रानी बनकर राज करने लगी। इतिहास में इस प्रेमी जोड़े को dhola maru के नाम से जाना जाता है। तब से आज तक उसके नाम के गाने पूरे ज़ोर शोर से गाए जाते हैं और उनके प्रेम का गुणगान किया जाता है। दोस्तों, ये थी राजस्थान की सबसे चर्चित प्रेम कहानी dhola maru की prem कहानी। दोस्तों, ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके कमेंट में ज़रूर बताएँ।